Welcome back. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं radiant cash management service के बारे में। तो यहाँ पर आप देखोगे आईपीओ की लिस्टिंग हो चुकी है, लिस्टिंग दमदार देखने को मिली है, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे इसका जो प्राइस बैंड है वो आपको देखने को मिल रहा है 94 से 99 के बीच में, ठीक है। 94 से आप देखोगे, आप जो पहले आप सब्सक्रिप्शन देखोगे कितना भरा है, 53% के आसपास जो सब्सक्रिप्शन है वो भरा है। तो यहाँ से आप देखोगे स्टॉक आपको 94 के आसपास भी मिल जाता। तो यहाँ से बहुत सारे इन्वेस्टर्स हैं जिनको स्टॉक मिल चुका है। तो यहाँ पर आप देखोगे भाई लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी बनाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रहा है कि स्टॉक के अंदर तेजी बनेगी, एज ए लॉन्ग टाइम के लिए स्टॉक कैसा है, बने रहें या फिर ना बने रहें, तो आपके बहुत सारे सवाल होंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे लिस्टिंग के बाद स्टॉक में एक गजब की तेजी बनते नजर आए। पहले स्टॉक नीचे में गया, नीचे में आप देखोगे 99 के आसपास, 98 के आसपास स्टॉक पहुंचा नीचे में। उसके बाद आप देखोगे स्टॉक ने गजब की तेजी दिखाई और ऊपर में स्टॉक ने 110 के लेवल टच किए हैं। यानी अगर मैं 94 से अगर ये जो परसेंटेज काउंट करूं तो आप देखोगे ऊपर में स्टॉक ने लगभग आपको 15% 16% का जो रिटर्न है वो निकाल के दिया इंट्राडे में, ठीक है। अगर मैं इस लिहाज से 99 से अगर मैं काउंट करूं तो स्टॉक ने आपको लगभग आप देखोगे 10-12% के आसपास जो ना रिटर्न निकाल कर दिए हैं। तो ऐसे में बहुत सारे सवाल हैं कि हर एक सवाल का जवाब आपको देने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर आप देखोगे भाई जो radiant cash management है, ये आप देखो रिटेल कैश मैनेजमेंट में मार्केट लीडर हो सकता है भाई, मार्केट लीडर हो सकता नहीं है, क्योंकि तीन ही जो ना बड़े प्लेयर हैं उनमें से तीसरे नंबर पर ये आ रहा है भाई। तो यहाँ से एक अच्छी अपडेट ये है। तो यहाँ पर आप देखोगे भाई जैसे जैसे डिजिटलाइजेशन अब बढ़ेगा तो कैश में आपको पता है भाई कैसा हो सकता है, लेकिन इन सबसे कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा कंपनी के ऊपर। तो यहाँ पर आप देखोगे प्रमोटर भी काफ़ी अच्छे हैं, अनुभवी प्रमोटर है, आपको पता ही है, ठीक है। तो एज ए लॉन्ग टाइम के लिए जो स्टॉक के अंदर बैठा रहना चाहे तो भी देखो लॉन्ग टाइम के लिए स्टॉक अच्छा रहेगा लिहाज से, ठीक है। अगर आपको स्टॉक नीचे में गिरावट में देखने को मिले तो नीचे के लेवल से और एंट्री ले सकते हो, ठीक है। अगर आपने अप्लाई किया है, अगर आप अप्लाई करना चाह रहे थे लेकिन जो सब्सक्रिप्शन देखकर पीछे हटे हैं, 53% सब्सक्रिप्शन भरा है, जो इसकी लिस्टिंग होनी थी ना वो इसके प्राइस के आसपास ही होनी थी, तो यहाँ पर आपको जो है इसकी लिस्टिंग देखने को मिली है, कुछ दमदार वाली बात नहीं है। लेकिन उसके बाद स्टॉक ने 10% की रिटर्न दी है। तो ऊपर में अगर आपने प्रॉफिट बुक किया है तो काफ़ी अच्छी बात मैं तो मानूंगा अगर आपने ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग किया है। अगर अभी भी आप लोग जो है इसके अंदर चिंता में हो कि हमें क्या करना चाहिए भाई, स्टॉक के अंदर 6% के हाल फिलहाल 6-7% की तेज़ी बनी हुई है, तो हमें क्या करना चाहिए, आपको बता दें भाई, आप लोग अगर शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक में आए हो, लिस्टिंग स्ट्रेटेजी या फिर आपने लिस्टिंग गेन के लिए इसके अंदर आपने पैसा लगाया है, ठीक है, एप्लीकेशन के थ्रू, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको नीचे में भाई एसएल लेके चलना चाहिए। आई थिंक 90 का आपको एसएल लेके चलना चाहिए। मार्केट आप देखोगे बिल्कुल डाउन है, तो मार्केट का भी इफेक्ट स्टॉक के ऊपर आ सकता है। उसके साथ साथ आप देखोगे भाई यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग का भी हमें जो ना इसके ऊपर दबाव बनते नजर आ सकता है। तो आप लोग जो ना भाई नीचे में ऐसा लेके चल सकते हो हाल फिलहाल नब्बे का, ऊपर में जो टारगेट हमारा रहेगा प्रॉफिट बुकिंग का लेवल वो 110 के आसपास रहेगा। ऊपर के लेवल से आप जो ना के अंदर प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हो। तो यही रहेगी स्ट्रेटेजी। और लॉन्ग टाइम के व्यू पर अगर आपने स्टॉक के अंदर एंट्री ली है तो भाई बैठे रहो, और अगर स्टॉक आपको 10-15% की गिरावट में नीचे देखने को मिलता है तो और एंट्री लेना, ठीक है। आई होप आपके सारे डाउट क्लियर हुए होंगे स्टॉक को लेकर। अगर फिर भी कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.